जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। चलिए आज चलते हैं उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर सामान्य हिंदी प्रैक्टिस चार। तो चलिए देर न करते हुए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है, वर्तनी के अनुसार शुद्ध रूप का चयन कीजिए। ईर्ष्या, ईर्षा, ईर्षा या ईर्षा। तो इसका शुद्ध रूप क्या होगा? तो इसका शुद्ध रूप हो जाएगा ए नंबर, यानी ईर्ष्या। चलिए अगला प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बताइए जो युद्ध में स्थिर रहता है। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे क्या कहते हैं? यशस्वी, सत्याग्रही, युधिष्ठिर या अश्वरोह या अश्वरोह। तो क्या कहेंगे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा युधिष्ठिर। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दिए गए शब्दों में से मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्पों में से चुनना है। आंखें नीची होना यानी आंखों की बीमारी होना, धूप सहन सहन न करना, सोच समझ कर चलना या शर्मिंदा होना या लज्जा होना। तो बताइए आंखें नीची होना का सही अर्थ क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शर्मिंदा होना। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? चौदह, ग्यारह, तेरह, पाँच। तो हिंदी भाषा में कुल कितने स्वर होते हैं? तो हिंदी भाषा में कुल ग्यारह स्वर होते हैं। ग्यारह स्वर होते हैं कहाँ से कहाँ तक? अ से औ तक, अ से औ तक, अ से औ तक स्वर होते हैं। और अंक एवं अह ये दोनों क्या होते हैं? ये अयोगवाह होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, रस सामग्री किस विकल्प में दी गई है? छंद, अलंकार, गुण, रीत या विभाव, अनुभाव, संचारी, स्थायी भाव, अभिधा, लक्षणा, उत्प्रेक्षा, प्रतीक या बिंब, वृत्ति, रसाभास, काव्य दोष। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? रस सामग्री किस विकल्प में दी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, विभाव, अनुभाव, संचारी, स्थायी भाव। चलिए अगला प्रश्न है, जो शब्द किसी शब्द के पीछे लगाकर एक नया शब्द बनाते हैं उसे क्या कहते हैं? संधि, प्रत्यय, उपसर्ग, समास। जो शब्द किसी शब्द के पीछे लगाकर एक नया शब्द बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं प्रत्यय। उसे क्या कहते हैं? प्रत्यय। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दिए गए शब्दों से संबंधित पर्यायवाची शब्दों का चयन करना है। अतिरेक, अतिरेक का पर्यायवाची क्या होगा? साहस, व्याकुलता, बहुत अधिकता या प्रचंडता। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? अतिरेक, अतिरेक का मतलब होता है बहुत अधिकता। चलिए अगला प्रश्न है, सर्वनाम के कितने भेद हैं? छः, पाँच, सात, चार। तो सर्वनाम के कितने भेद हैं बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो पुरुषवाचक, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक और प्रश्नवाचक और निजवाचक और छठवां संबंधवाचक और संबंधवाचक। कुल कितने सर्वनाम के भेद होते हैं? तो कुल छह भेद होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, तरन तरुजा, तरन तनुजा तट तमाल तरवर बहु छाए में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, यमक, उत्प्रेक्षा, उपमा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें अनुप्रास अलंकार है। चलिए अगला प्रश्न है, जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, दीर्घ स्वर संधि या यण स्वर संधि। जगन्नाथ किस संधि का उदाहरण है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा व्यंजन संधि। व्यंजन संधि। जगन्नाथ, जगन्नाथ का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? जगत और धन नाथ, जगत धन नाथ बराबर क्या हो जाएगा? जगन्नाथ। तो ये क्या है? व्यंजन संधि है। चलिए अगला प्रश्न है, नीचे लिखे वाक्य के लिए एक शब्द बताइए। ईश्वर में विश्वास न रखने वाला, निर्मिष, नास्तिक, नस्वर या निष्कपट। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? ईश्वर में विश्वास न रखने वाला तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं नास्तिक। चलिए अगला प्रश्न है, दिए गए दिए गए मुहावरों का सही अर्थ बताइए। दिए गए मुहावरों का सही अर्थ बताना है। आंखें भराना यानी आंसू आना या आंसू आ जाना, निंदा करना, नींद करना या आंख। तो आंखें भर आना का सही अर्थ क्या होगा? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंसू आ जाना। चलिए अगला प्रश्न है, जिसका ज्ञान ज्ञानेंद्रियों के द्वारा हो सके, जिसका ज्ञान ज्ञानेंद्रियों के द्वारा हो सके वह शब्द है अगोचर, गोचर, स्वानुभूति या अनुभूति। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? जिसका ज्ञान ज्ञानेंद्रियों के द्वारा हो सके तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोचर। यानी जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके उसे क्या कहते हैं? उसे गोचर, तथा जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा न हो सके उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे अगोचर। चलिए अगला प्रश्न है, मैं उस लड़की से मिला था, मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई थी। वाक्य में कैसा वाक्य है यह? सरल वाक्य है, मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है या कर्तृवाच्य वाक्य है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? मैं उस लड़की से मिला था जिसकी किताब खो गई, जिसकी किताब खो गई। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिश्र वाक्य। यह कैसा वाक्य है? यह वाक्य मिश्र वाक्य है। चलिए अगला प्रश्न है, बिल्ली छत से कूद पड़ी, बिल्ली छत से कूद पड़ी कौन सा कारक है? अधिकरण कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक या अपादान कारक? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? बिल्ली छत से कूद पड़ी, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपादान कारक। चलिए अगला प्रश्न है, जिसका पहला पद विशेषण, जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष हो उसे क्या कहते हैं? अव्ययी भाव समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष हो तो उसे क्या कहेंगे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास। जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष हो तो उसे क्या कहेंगे? उसे कहेंगे कर्मधारय समास। चलिए अगला प्रश्न है, नवल सुंदर श्याम शरीर की, नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल संत कलकांत थी। नवल सुंदर श्याम शरीर की सजल नीरद सी कल कांति थी। वाक्य में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, श्लेष, उत्प्रेक्षा। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपमा अलंकार। प्रस्तुत पंक्ति में उपमा अलंकार है। जिस जगह दो वस्तुओं में अंतर रहते हुए भी, दो वस्तुओं में अंतर रहते हुए भी आकृति और गुण की समानता दिखाई जाए तो वहाँ क्या होता है? वहाँ उपमा अलंकार होता है। चलिए अगला प्रश्न है, वीरगाथा काल के प्रसिद्ध प्रबंध काव्य का क्या नाम है? वीरगाथा काल के प्रसिद्ध प्रबंध काव्य का क्या नाम है? पद्मावत, पृथ्वीराज रासो, कामायनी या रामचरित मानस। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? वीरगाथा काल के प्रसिद्ध काव्य क्या है? तो बताइए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज रासो। वीरगाथा काल के प्रसिद्ध प्रबंध काव्य का क्या नाम है? उसका नाम है पृथ्वीराज रासो। चलिए चलते हैं, अगर बात करें रामचरितमानस, तो रामचरितमानस यह भक्ति काल का प्रबंध काव्य है। रामचरितमानस भक्ति काल का प्रबंध काव्य है। और अगर बात करें कामायनी, तो कामायनी यह आधुनिक काल का छायावादी महाकाव्य है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न शब्द के विलोम के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से उचित विलंब उचित विकल्प चुनिए। अधर्म, अधर्म का विलोम क्या होगा? धर्मयुत, सुधर्म, धर्म या आपद धर्म। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अधर्म का विलोम धर्म। चलिए अगला प्रश्न है, तो जो लोग चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एवं शेयर भी कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं वो लोग भी प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। आप लोग शेयर नहीं करते हैं, थोड़ा सा शेयर करिए, वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी पहुंचाइए। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? ब्राह्मी, देवनागरी, खरोष्टी, गुरुमुखी। तो हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवनागरी। हिंदी देवनागरी में लिखी, लिखी जाती है और देवनागरी क्या है? एक लिपि है। चलिए अगला प्रश्न है, वीर का स्त्रीलिंग है। वीर का स्त्रीलिंग क्या होगा? वरांगना, वीरवती, वीरांगना या वीरवती। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वीर का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो वीर का स्त्रीलिंग क्या होगा? वीरांगना। वीर का स्त्रीलिंग क्या होगा? वीरांगना। चलिए अगला प्रश्न है, किस शब्द का निर्माण उपसर्ग से नहीं हुआ है? ऐतिहासिक, अवसाद, उन्नति, प्रहार। तो किस शब्द का निर्माण उपसर्ग से नहीं हुआ है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऐतिहासिक। ऐतिहासिक शब्द इतिहास प्लस एक से मिलकर बना है, जिसमें एक क्या है? एक एक प्रत्यय है। एक क्या है? प्रत्यय है। बाकी सब में अवसाद में, उन्नत में और प्रहार में क्या है? उपसर्ग है। लेकिन ऐतिहासिक क्या है? यानी इतिहास प्लस एक, यानी एक क्या है इसमें? एक प्रत्यय लगा हुआ है, इसमें उपसर्ग न होके प्रत्यय लगा हुआ है, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऐतिहासिक। चलिए अगला प्रश्न है, वाणिक छंदों में गण, वाणिक छंदों में गण कितने प्रकार के होते हैं? चार, सात, आठ, दस। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? वाणिक छंदों में कितने गण होते हैं? तो होते हैं कुल आठ प्रकार के। वाणिक छंदों में आठ प्रकार के गण होते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, जातिवाचक संज्ञा नहीं है। इनमें से कौन से जातिवाचक संज्ञा नहीं है? शैशव, लोहा, लड़की, पुस्तक। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसमें सही आंसर हो जाएगा शैशव। शैशव में जातिवाचक संज्ञा नहीं है, क्योंकि जातिवाचक जातिवाचक संज्ञा वह है जिसमें संज्ञा शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो, उसे क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? तो वह है हिंदी। हिंदी अधिकांश भारतीयों के संपर्क भाषा है। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी सॉरी भाषा की सबसे छोटी इकाई है लिपि, वर्ण, शब्द, वाक्य। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो इसकी इसका सही आंसर हो जाएगा वर्ण। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त अनावश्यक अथवा अनुपयुक्त शब्द वाला वाक्य छांटिए। बत्तीस नंबर, यह संस्था का आठवां वार्षिक अधिवेशन है। सुषमा जल से पौधों को सींच रही थी। मकान ढह जाने का डर है या हम सब मेला देखने जाएंगे। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुषमा जल से पौधों को सींच रही थी। सचमा सुषमा जल से पौधों को सींच रही सींच रही थी। इसका सही वाक्य होगा सुषमा पौधों को सींच रही थी। सुषमा पौधों को सींच रही थी, यानी जल का यहाँ मतलब कोई वर्ड यूज होने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पौधों को तो पानी के द्वारा ही सींचा जाएगा, इसलिए यह अनावश्यक या अनुपयुक्त शब्द जल है, यानी सुषमा पौधों को सींच रही थी, यही वाक्य इसमें गलत दिया हुआ है। चलिए अगला प्रश्न है, हमें यह काम नहीं करना चाहिए, इस समस्या का हल करना चाहिए। लता जी ने गीत की दो चार लड़ियाँ गाईं या मेले में यात्रियों का तांता लगा रहा। तो इसका सही आंसर क्या होगा?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, लता ने गीत की दो चार लड़ियाँ गाई। तो इसका सही मतलब यहाँ गलत क्या दिया गया है? लता ने गीत की दो चार लड़ियाँ गाई, इस वाक्य में लड़ियाँ शब्द अनुपयुक्त है। लड़ियाँ शब्द अनुपयुक्त है, इनके स्थान पे क्या होगा? कड़ियाँ होगा। क्या होगा? कड़ियाँ, कड़ियाँ होगा, यानी लता ने गीत की दो चार कड़ियाँ गाई, यहाँ लड़ियाँ यूज नहीं होगा। चलिए अगला प्रश्न है, मैं शनिवार को गांव जाऊंगा। मैं शनिवार को गांव जाऊंगा, इस यंत्र का आविष्कार अमेरिका में हुआ था, या गोलियों की बौछार हो रही है, या पुस्तक छापने की व्यवस्था का प्रबंध करें। इस यंत्र का आविष्कार अमेरिका में हुआ था, यहाँ था होगा, और गोलियों की बौछार हो रही है, और मैं शनिवार को गांव जाऊंगा, यहाँ ग में आ की मात्रा हो जाएगी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुस्तक छापने की व्यवस्था का प्रबंध करें। यहाँ जगह पुस्तक छापने की व्यवस्था का प्रबंध करें में व्यवस्था और प्रबंध एक ही अर्थ के वाचक हैं, यानी व्यवस्था और प्रबंध एक ही अर्थ के वाचक हैं, या व्यवस्था शब्द यूज होगा या प्रबंध यूज होगा। तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर, पुस्तक छापने की व्यवस्था का प्रबंध करें। चलिए अगला प्रश्न है, चौराहा शब्द में कौन सा समास है? द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास या कर्मधारय समास। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? चौराहा में कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा द्विगु समास। चौराहा यानी चार रास्तों का समाहार, तो यहाँ क्या होगा? द्विगु समास होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अधि, अधि उपसर्ग से बना शब्द नहीं है, यानी इसमें एक ऐसा शब्द है जो अधि उपसर्ग से शब्द नहीं बना है। अध्यापन, अध्यवसाय या अधीर या अध्यादेश। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अधीर। अधीर अ प्लस धीर, अ प्लस धीर शब्द से बना हुआ है, इसमें अधि उपसर्ग न लग के अ उपसर्ग लगा हुआ है, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा? अधीर। चलिए अगला प्रश्न है, जिसका जन्म पहले हुआ हो इसके लिए एक शब्द जो उपयुक्त है, अनुज, द्विज, अग्रज, सर्वज्ञ। तो जिसका जन्म पहले हुआ हो उसे क्या कहेंगे? बताइए आप लोग। तो जिसका जन्म पहले हुआ हो उसे क्या कहेंगे? अग्रज। चलिए अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। इनमें से तीन तद्भव हैं और एक तत्सम है। तो तत्सम कौन सा शब्द है? आम्र, दूध, शहीद या खिड़की। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आम्र। आम्र तत्सम शब्द है और संस्कृत के जो शब्द मूल रूप से हिंदी में प्रयुक्त होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं तत्सम शब्द। तो आम्र क्या है? आम्र यहाँ तत्सम शब्द है। चलिए अगला प्रश्न है, श्याम धीरे धीरे चलता है। तो इसमें धीरे धीरे शब्द क्या है? क्रिया, क्रिया विशेषण, सर्वनाम या इनमें से कोई नहीं। तो श्याम धीरे धीरे चलता है, इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्रिया विशेषण। श्याम धीरे धीरे चलता है यानी धीरे धीरे शब्द क्या है यहाँ जगह? यह क्रिया विशेषण है। चलिए अगला प्रश्न है, नाक का बाल होना। नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है अधिक समीप होना, कष्ट देना, अधिक प्रिय होना या पालतू होना। नाक का बाल होना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर, सही आंसर हो जाएगा अधिक प्रिय होना। यानी नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है अधिक प्रिय होना या गहरा मित्र होना। अधिक प्रिय होना या गहरा मित्र होना। तो चलिए आज के प्रश्न यही थे। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। वीडियो आप लोग पूरा देखा करिए और पूरा वीडियो देखेंगे तभी आप लोगों को ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए फिर मिलते हैं कल अगले पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद।